दोस्तु क्या होगा अगर चाइना और इंडिया में बने हुए हत्रोडे यानी हैमर्स को रख दिया जाए एड्रूलिक प्रेस के नीचे आप सभी लोग उनको तो पते होगा कि आईड्रूलिक प्रेस के नीचे रख दिया तो जब चाइना में बने हुए हैमर्स को आईड्रूलिक प्रेस के नीचे रखा गया तो वह कम से कम 25 टन का वजन लेने के बाद खुछ इस तरीके से पिचकने लगा और हाँ जब यह हतोड़ी के उपर 50 टन का प्रेसर लगा तो भाई यह पूरी तरीके से पिचकने लगा तो जलोब देखते कि इंडिया में बने हुए हैमर्स को आईड्रूलिक प्रेस के नीचे रखने से क्या होता है लेकिन वो देखने से पहले अगर आप सभी लोग भी एक सचे इंडियान हो तो इस शोट को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब के भी कर तो मत जाना और हाँ आप सभी लोग ये वीडियो कौन से टाइम पर देख रहे हों मुझे कमेंट बॉक्स में जाके जरूर से बता देना हाँ तो जब इंडिया में बने हुए एमर को आइडरोलिक प्रैस के नीचे रखा गया तो भाई वो जो एक कम से कम सो टन तक का वुजन ले लिया यार और हाँ एक गजब की बात भाई इसके उपर सो टन का प्रेशर लगने के बाद भी इसको एक भी करुच नहीं आई यार